एक जंगल में खरणखर नामक शेर रहता था. एक दिन वह शिकार की तलाश में बहुत दूर निकल गया. शाम हो चुकी थी. कोई शिकार हात नहीं लगा था. उपर से वह ठक कर चूर हो चुका था. तभी उसे एक गुफ़ा दिखाई पद्धी. वह गुफ़ा के अंदर चला गया. गुफ़ा खाली थी. शेर ने सोचा अवश्य यहां रहने वाला जानवर बाहर गया है. रात होते होते वह गुफ़ा में वापस जरूर आएगा. ऐसा करता हूँ, तब तक यहीं छुप कर बैठता हूँ. जब वह जानवर आएगा, तो उसे मार कर खा जाओंगा और अपनी भूख मिटाऊंगा. वह गुफ़ा में एक कोने में छुप कर बैठ गया. वह गुफ़ा दक्षिपुच नामक गीदर रदाच की थी. जब वह लोट कर आया और गुफ़ा के पास पहुचा, तो देखा कि शेर के पंजों के निशान उसकी गुफ़ा के अंदर जा र हुआ है. यह पता लगाने की शेर गुफ़ा में बैठा है या नहीं, उसने एक युक्ति निकाली. गुफ़ा के द्वार पर खड़ डीधा होकर वह तेज आवाज में बोला, मित्र, मैं वापस आ गया हूँ. तुमने कहा था कि मेरे वापस आने पर तुम मेरा स्वागत करो होगे. लेकिन तुम तो चुप हो. क्या बात है? तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो? जब गीधददाच की आवाज शेर के कानों में पहुँची, तो उसने सोचा कि ये गुफ़ा अवश्य गीधददाच के आने पर उसका स्वागत करते हुए कुछ कहती है. शायद मेरे तुम्हारा स्वागत है. जल्दी अंदर आओ. शेर की गरत सुनकर गीधदध डर गया. वह उल्टे पैर वहां से भाग गया. इधर शेर बहुत देर तक गीधदध की अंदर आने की प्रतीक्षा करता रहा. लेकिन सब व्यर्थ रहा. अंत में उसे समझ आ गया कि उसे मूर्ख बना कर भाग गया है. शेर को अपनी मूर्खता पर बहुत क्रोधाया. किन्तु अब वह क्या करता? शिकार उसके हाथ से निकल चुका था.